आज के दिन का इंतज़ार जहां एक तरफ महागठबंधन कर रहा था, वहीं एनडीए भी आज के दिन का इंतज़ार कर रहा था, क्योंकि एनडीए में आज बहुत कुछ होना था। इन सारी बातों को लेकर के जो वर्तमान परिस्थितियां बनी हैं वो साफ बता रही हैं कि आखिर आने वाले समय में होगा क्या। इन सारी बातों को लेकर के जो वर्तमान परिस्थितियां बनी हैं वो साफ बता रही हैं कि किस तरह से आने वाले समय में 2024 का चुनाव लड़ा जाएगा। लेकिन इन सब के बीच भारतीय जनता पार्टी चाहे जितना भी अपने आप को सब कुछ ठीक होने की बात बताने की कोशिश कर रही हो, लेकिन आपको बता दें कि भारतीय जनता पार्टी की परेशानी साफ झलक रही है। और सबसे बड़ी बात कि इस एनडीए को लीड करने वाले अमित शाह के हाथ पांव फूलने लगे हैं। लोकसभा चुनाव के विपक्षी कवायद के जवाब में भाजपा के नेतृत्व वाले एनडीए ने भी मैदान संभाल लिया है। सबसे बड़ी लड़ाई ओबीसी और दलित समुदायों के बीच पैठ बढ़ाने और समर्थन जुटाने को लेकर के है। लेकिन इससे भी बड़ी बात हम आपको बताने जा रहे हैं कि आखिर नीतीश कुमार जहां एक तरफ महागठबंधन को एकजुट करने में जुटे हैं, वहीं भारतीय जनता पार्टी का पूरा कुनबा क्यों देश के अलग-अलग हिस्सों से और Bihar से जितने भी दल हैं उन सभी को अपने कुनबे का हिस्सा बना रहा है। आपको बता दें कि इस समीकरण को और अपनी ताकत बढ़ाने को लेकर के जहां एक तरफ पहली बार ये झलक आज देखने को मिलेगी कि एनडीए में कौन-कौन से दल हैं, तो वहीं समीकरणों पर भी खासा ध्यान रखने की कोशिश की जा रही है। विपक्ष और सत्ता पक्ष दोनों जब मंगलवार की बैठक के जरिए अपनी अपनी ताकत दिखाएंगे तो ये 2024 के चुनावी एजेंडे को कहीं ना कहीं बहुत हद तक स्पष्ट करता नजर आएगा। इसके साथ साथ नीतीश कुमार ने जिस तरह से अपनी रणनीति बनाई है वो भारतीय जनता पार्टी को काफ़ी परेशान किए हुए है। हालांकि उस रणनीति का खुलासा नहीं हुआ है, लेकिन नीतीश कुमार के साथ जो वोट बैंक है उसको कहीं ना कहीं भारतीय जनता पार्टी को ध्वस्त करना होगा। एक तरफ जहां रणनीति में केंद्र के में जो है वो खास करके 2024 के चुनाव में एक बार फिर से नरेंद्र मोदी को पीएम बनाने के लिए पिछड़ा वर्ग, दलित समुदाय और सवर्णों की ताकत को अपने साथ जोड़ करके एक नया खेल करना चाहता है, वहीं विपक्ष खेल बिगाड़ने के लिए तैयारियां शुरू कर चुका है। उत्तर प्रदेश, Bihar में तो इस लड़ाई के केंद्र में होने जहां एक राजनीतिक समीकरणों ने आकर आकार लेना शुरू कर दिया है, वहीं आपको बता दें कि अब शुरू हो गया है दोनों राज्यों में लगभग बावन फीसद ओबीसी आबादी को लेकर के। ऐसे में इस वर्ग का समर्थन सबसे ज़्यादा मायने रखता है और दलित समुदाय की जिस तरह से सोलह फीसद भागीदारी है, उत्तर प्रदेश में लगभग बाईस फीसद है, अब इसको जोड़ने की कोशिश की जा रही है। लेकिन इन सब में सबसे ज़्यादा Bihar भाजपा के लिए परेशानी का कारण क्यों बना हुआ है, ये बातें सबसे ज़्यादा मुश्किल पैदा करने वाली है और इसके पीछे नीतीश कुमार हैं, ये बातें भी भुलाया नहीं जा सकता है। अगर आपको हम रिकॉर्ड की बात करें तो Bihar में भाजपा ने पिछले चुनाव में 2019 के चुनाव में लोजपा के साथ और जदयू के साथ मिल करके 40 में से उनचालीस सीटें हासिल की थी। हालांकि इन सब में उत्तर प्रदेश की अगर बात करें तो भाजपा के गठबंधन को चौंसठ सीटें मिली थी। तब से अब तक कई दल भाजपा से दूर हुए, लेकिन अब कुछ दल के नेता फिर से वापसी करने की कर चुके हैं। आपको बता दें कि उपेंद्र कुशवाहा और चिराग पासवान के साथ पशुपति कुमार पारस और अन्य लोगों के मुलाकात, जिसमें आपने देखा होगा कि हाल फिलहाल में जहां एक तरफ Bihar से जीतन राम मांझी, उपेंद्र कुशवाहा एनडीए में लौट गए हैं, तो वहीं चिराग पासवान और पशुपति कुमार भी इसका हिस्सा है। वहीं आपको हमने बताया भी था कि नागमणि जैसे नेता और इसके साथ साथ पृथ्वी माली हों या विद्यापति चंद्रवंशी हों, ये सभी लोग एनडीए का एक तरह से मान के चलिए हिस्सा है। भले ही वो 18 तारीख की मीटिंग में शामिल नहीं है, लेकिन Bihar सबसे ज़्यादा फोकस है और Bihar में नीतीश कुमार सबसे ज़्यादा परेशानी का कारण बने हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के लिए। आपको बता दें कि इन सारी बातों को लेकर के Bihar के साथ साथ उत्तर प्रदेश में भी भाजपा के साथ अब पुराने सहयोगी अपना दल व संजय निषाद की निषाद पार्टी के साथ ओम प्रकाश राजभर की सुभाषपा भी आ गई है। दारा सिंह चौहान की सपा छोड़कर भाजपा में शामिल हो गए हैं। इसके साथ भाजपा को राजभर, निषाद, केवट, मछुआरे, कुर्मी व दलित वर्ग की पैठ मजबूत करने के लिए एक मौका मिला है। भाजपा नेताओं का दावा है कि यह तो शुरुआत है, अभी ओबीसी व दलित समुदाय से आने वाले कुछ और नेता एनडीए के मंच पर खड़े नजर आएंगे। इसके साथ साथ हमने आपको बताया था कि Bihar में किस तरह से ओबीसी यानी गैर भाजपाई जो पिछड़ा वर्ग हैं और माफ़ कीजिएगा गैर यादव जो पिछड़ा वर्ग हैं और वहीं पूरी तरह से ईबीसी अब अपने अपने हिसाब से अपने जो लक्ष्य है या कहा जाए कि आने वाले 2024 में के चुनाव में किस करवट बैठेगा, इसका फैसला कर रहे हैं। एक तरफ जहां आपने देखा कि अति पिछड़ों में एक तरफ से जहां विद्यापति चंद्रवंशी हों या फिर और भी कई दल हैं जो लगातार तैयारियां कर रहे हैं, अपने कुनबे को जुटाने में लगे हुए हैं। विद्यापति चंद्रवंशी ने तो निदान यात्रा निकाल करके अपने समाज को एकजुट करने की कोशिश की और ख़ास करके ईबीसी को लेकर के उन्होंने कहा कि हमें जो अधिकार नहीं मिला है वो हम प्राप्त करना चाहते हैं। तो वहीं कुशवाहा समाज भी अब नीतीश कुमार से अपना हक हुकूक मांग रहा है और Bihar की गद्दी मांग रहा है। ऐसी स्थिति में आप समझ सकते हैं कि जिस तरह से 40 में से उनचालीस सीटें जीत करके भारतीय जनता पार्टी 2019 में एक बड़ा अपना परफॉर्मेंस कर पाई थी, वहीं आपको बता दें कि भाजपा एक बार फिर से नीतीश कुमार के सामने यदि खड़ी रहती है तो उसके लिए 26 दल नहीं बल्कि एकमात्र नीतीश कुमार काफ़ी भारी पड़ेंगे। यही कारण है कि अमित शाह का हाथ पांव फूलने लगा है और सबसे बड़ा कारण नीतीश कुमार बन करके सामने आए हैं। अगर महागठबंधन बनता है और उसका कमान जो है वो अगर नीतीश कुमार के हाथ में रहता है, नीतीश कुमार इस गठबंधन से खुश नजर आते हैं, तो भारतीय जनता पार्टी के लिए खास करके बंगाल, Bihar और उत्तर प्रदेश में मुश्किल होगी और यहाँ से जो दिल्ली पहुँचने का रास्ता है यहीं पर हर्डल सामने आ जाएगा। नीतीश कुमार एक बड़े कहा जा रहा है कि कारण हो सकते हैं आने वाले 2024 के चुनाव में अगर नरेंद्र मोदी प्रधानमंत्री की कुर्सी तक नहीं पहुंच पाएंगे। इन सारी बातों को लेकर के चर्चाएं तो चल रही हैं। पूरे दिन आज इस घटना पर हमारी नज़र बनी हुई है। दोनों ही खेमे में मीटिंग चल रही है। कल रात में जो कुछ भी हुआ हमने आपको बताया। आज पूरे दिन सुबह से जो घटनाएं और जिस तरह के बयान आ रहे हैं वो हम आपके सामने बारी बारी करके पहुंचा रहे हैं। बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ये वीडियो पसंद आई और वह Bihar के राजनीति और बिहारियत से सरोकार रखेनी तो Subscribe बटन दबा के चैनल के Subscribe कर ली। ओजे एगो घंटी बा, ओकरा बटन दबा देला से कुल सटीक और मारक खबर रुआ मुफ्त में मिल जाई। अगर रुआ पत्रकारिता के हमनी के नया प्रयोग में सहयोग कर चाहतानी तो ज्वाइन बटन दबा दी। पेटीएम नंबर नोट कर ली।